Welcome friends, आज मैं आपके लिए Maths के फाइव मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लाई हूँ जिन्हें आप ट्रिक लगाकर चुटकी बजाते ही सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। My first question is the square of nine thousand nine hundred ninety nine is, यहाँ पर आप देख रहे हैं चार बार नाइन लिखा है तो चार में से एक कम कर दीजिए, तीन नाइन लिखिए, एक जगह खाली छोड़िए, तीन जीरो लगाइए और एक जगह खाली छोड़ दीजिए। लास्ट की खाली जगह पे वन लिख लीजिए और इस खाली जगह पे एट लिख लीजिए। तो बी ऑप्शन पे यही नंबर लिखा है, तो ये बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो गया। Now do the next question. The value of ninety nine plus ninety two upon ninety nine multiply ninety nine is, इसको सॉल्व करने के लिए आप नाइन्टी नाइन को नाइन्टी नाइन से मल्टीप्लाई करिए, जो आंसर आए उसमें नाइन्टी टू ऐड करिए। ये नाइन्टी नाइन से नाइन्टी नाइन कैंसिल कर लीजिए। अब नाइन्टी नाइन को नाइन्टी नाइन से मल्टीप्लाई करने के लिए आप देखेंगे कि दो बार नाइन है तो एक बार नाइन लिखिए, एक जगह खाली छोड़िए, एक जीरो लगाइए, एक जगह खाली। अब लास्ट की खाली जगह पे वन लिखिए और इस खाली जगह पे एट लिखिए। नाइन एट जीरो वन आ गई ninety nine into ninety nine की वैल्यू। अब इसमें प्लस कर दीजिए नाइन्टी टू, तो आप प्लस करेंगे तो नाइन एट नाइन थ्री आ जाएगा जो ए ऑप्शन पे लिखा है। तो ये ए ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो गया। Now do the next question. If A ratio B is three ratio four, B ratio C is two ratio five, then A ratio B ratio C is, इसको ऑप्शन से सॉल्व करिए। A ratio B three ratio four है ए ऑप्शन में, जो क्वेश्चन में भी दे रखा है, लेकिन B ratio C four ratio five है, जबकि क्वेश्चन में टू रेशियो फाइव दे रखा है, तो ए ऑप्शन रॉन्ग हो गया। बी ऑप्शन को चेक करिए, A ratio B is three ratio four, यही क्वेश्चन में भी है। B ratio C is four ratio ten, इसको सिंप्लीफाई करिए, टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन, टू रेशियो फाइव आ गया, यही क्वेश्चन में दे रखा है, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो गया। ऐसे ही सी और डी को चेक कर सकते हैं। Now do the next question. If A ratio B is one ratio three, C ratio B is five ratio three, C ratio D is ten ratio fourteen, then A ratio B ratio C ratio D is, इसको ऑप्शन से सॉल्व करिए, ए ऑप्शन चेक करिए, A ratio B is two ratio three, लेकिन क्वेश्चन में हमें A ratio B one ratio three दे रखा है, तो ए ऑप्शन रॉन्ग हो गया। बी ऑप्शन चेक करिए, A ratio B is one ratio three, यही क्वेश्चन में है। B ratio C is three ratio seven, लेकिन क्वेश्चन से थ्री रेशियो फाइव है, तो बी ऑप्शन भी रॉन्ग हो गया।
सी ऑप्शन को चेक करिए, A ratio B is one ratio three, B ratio C is three ratio five, ये ऐसे ही क्वेश्चन में दे रखा है, लेकिन C ratio D five ratio seven है, जबकि क्वेश्चन में दे रखा है हमें टेन रेशियो फोर्टीन। इसे हम अगर सिंप्लीफाई करें, टू फाइव जा टेन, टू सेवन जा फोर्टीन, तो फाइव रेशियो सेवन ही आ गया, जैसा कि सी ऑप्शन में है, तो सी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया। ऐसे डी को भी चेक कर सकते हैं। Now do the next question. The ratio of the income of Mohan and Sohan is three ratio five and their expenses one ratio three. Each of them saves rupees twelve thousand. Find the income of Sohan. इसको आप देखिए, मोहन और सोहन की इनकम का रेशियो थ्री रेशियो फाइव है और उनके जो एक्सपेंसेस हैं उनका रेशियो वन रेशियो थ्री है। माइनस करिए, थ्री माइनस वन टू आएगा और फाइव माइनस थ्री भी टू आ जाएगा। लेकिन ये जो सेविंग्स हैं वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या है, ट्वेल्व थाउजेंड। अब टू स्टैंड्स फॉर ट्वेल्व थाउजेंड, तो वन स्टैंड्स फॉर ट्वेल्व थाउजेंड का हाफ करेंगे तो सिक्स थाउजेंड आ जाएगा। ट्वेल्व थाउजेंड को टू से डिवाइड करिए, सिक्स थाउजेंड आ जाएगा। तो वन सिक्स थाउजेंड के लिए स्टैंड कर रहा है। अब मोहन और सोहन की जो इनकम है उसका रेशियो थ्री रेशियो फाइव है, तो सोहन की इनकम निकालने के लिए फाइव को सिक्स थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी थाउजेंड आ जाएगा। यही बी ऑप्शन पे लिखा है, तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। Friends, if you find my video helpful, please like it, share it with your friends and subscribe my channel. Thank you.